Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ रोशनी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ शाही पनीर का रेसिपी, जो बहुत ही अलग तरीके से मैंने इसे बनाया है। खाने में काफ़ी टेस्टी होता है, बहुत सिंपल तरीके से बनाया है। मेथड थोड़े से मैंने चेंज किए हैं, तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, इसे हल्का सा गर्म कर लेंगे। इसमें मैंने धनिया ऐड किया है, काजू ऐड किए हैं सात से आठ, धनिया एक टेबल स्पून मैंने ऐड किया है, दो ड्राई रेड चिली इसमें ऐड किए हैं और इसे हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तीस से चालीस सेकंड के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे और इसे हम निकाल लेंगे। इसे हम ठंडा करके इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। अब मैंने सेम पैन में एक टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है, एक मीडियम साइज़ का अनियन जिसे मैंने चॉप कर लिया है और इसे हम हल्का सा भून लेंगे। तो जब इसमें हल्का सा कलर आ जाए, इस पॉइंट पे हम इसमें ऐड करेंगे गार्लिक। लहसुन मैंने यहाँ पर आठ से दस ले लिए हैं, इसे भी हल्का सा इसके साथ भून लेते हैं। अब मैंने टमाटर ले लिया है एक मीडियम साइज़ का, इसे भी चॉप कर लिया था और इन तीनों चीज़ को, तीनों चीज़ों को एक साथ भून लेंगे, फ्राई कर लेंगे और इसका कलर जब चेंज हो जाए तो हम निकाल लेंगे। ये पाउडर मैंने ड्राई जो रोस्ट किए थे काजू, धनिया और चिली, उसके पाउडर मैंने तैयार कर लिए हैं। अब इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा करके इसका पेस्ट तैयार करेंगे। मैंने यहाँ पर टू टेबल स्पून ऑयल ऐड किए हैं और जो पेस्ट हमने यहाँ पर रेडी किए हैं, ये देखिए टमाटर, लहसुन और प्याज के पेस्ट जो हमने फ्राई किए थे वो हम ऐड करेंगे। ये स्टार एनिस मसाला होता है, ड्राई खड़े मसाले में आता है, वो हम एक ऐड करेंगे। एक टेबल स्पून जीरा ऐड करेंगे, दो तेज पत्ते ऐड करेंगे और मैंने यहाँ पर एक टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है और हाफ टेबल स्पून haldi powder ऐड किया है। इन सबको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। आपको 10 से 12 सेकंड के लिए ऑयल में हल्का सा फ्राई कर लेना है और इन पेस्ट को हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने तैयार किए थे। इसे हम भून लेंगे। इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे इन मसालों को। अब मैंने यहाँ पर काजू, कोरिएंडर और जो ड्राई रेड चिली थे उनके पाउडर तैयार किए थे वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इन्हें भी एक साथ भून लेंगे। ये देखिए आप कलर देख सकते हैं मसालों का बिल्कुल चेंज हो गया है। ये जो पेस्ट है काफ़ी चेंज हो गया है, ऑयल रिलीज़ होने लग गया है। इस पॉइंट पे हम ऐड करेंगे garam masala एक टेबल स्पून और मैंने यहाँ पर ऐड किया है हाफ टेबल स्पून jeera powder. अब इन मसालों को हम एक साथ फ्राई कर लेंगे। तो ये मसाले बिल्कुल भुन चुके हैं, पेस्ट तैयार है। इस पॉइंट पे हम ऐड करेंगे पानी। तो आपको ग्रेवी जितनी थिक रखनी है उस हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर लगभग दो कटोरी, छोटी कटोरी से दो कटोरी मैंने पानी ऐड किया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। मैंने एक टेबल स्पून नमक ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। मैंने two table spoon fresh cream इसमें ऐड किया है। अब इन ग्रेवी को हम इस तरीके से एक बार मिक्स कर लेंगे और इसे कवर करके लगभग दो मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक करेंगे।
दो मिनट के लिए, दो मिनट हो चुके हैं, अब लिड हटा लेते हैं। इसमें बॉयल आ चुका है, बहुत अच्छे से ये ग्रेवी तैयार हो चुकी है। अब इस पॉइंट पर मैं ऐड करेंगे पनीर। तो पनीर यहाँ पर मैंने 200 ग्राम लिए थे, जिसे मैंने छोटे छोटे कट कर लिए हैं पीसेस में, और इसमें हम ऐड करेंगे। पनीर ऐड करने के बाद हम कवर करके इसे लो फ्लेम पर लगभग एक मिनट या उससे कम टाइम के लिए, मैंने एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे पकाया है। लिड हटा लेंगे, एक बार हल्का सा इसे चला लेते हैं और हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो ये शाही पनीर बिल्कुल तैयार है। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी हो। आप प्लीज़ मेरी रेसिपी को फॉलो कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you so much, thanks for watching, bye bye.